नमस्कार दोस्तों, Mission Board Exam के अंतर्गत आज हम लोग पाठ सूर्य सूर्य नामक पाठ का प्रश्नोत्तर करेंगे। ठीक है, Mission Board Exam. तो वेदों में सूर्य के संबंध में क्या कहा गया है, पाठ के आधार पर उत्तर दें। वेदों में सूर्य के संबंध में क्या कहा गया है? तो वैदिक वांग्मय में सूर्य को देवता का स्थान प्राप्त है। इसे एक पहिए वाले सुनहरे रथ पर सवार देवता कहा गया है, जिसे सात शक्तिशाली घोड़े पलक झपकते ही तीन सौ चौंसठ मील की गति से दौड़ाकर ले जाते हैं। सूर्य अपने रथ पर सवार आकाश में भ्रमण करता रहता है, संसार की प्रत्येक गतिविधि पर नजर रखता है। पुनः वेदों में उसे प्रकाश और ऊर्जा का अक्षय भंडार भी कहा गया है तथा पृथ्वी पर जीवन संचालन करने वाला भी कहा गया है सूर्य को वेदों में। भारतीय पौराणिक गाथाओं के अनुसार सूर्य के माता-पिता कौन थे? पाठ में सूर्य के जन्म के संबंध में दो कथाओं का उल्लेख है, उन्हें संक्षेप में लिखें। तो भारतीय पौराणिक गाथाओं के अनुसार सूर्य के माता-पिता का नाम था अदिति और कश्यप। उनके, उनका जन्म के संबंध में दो कथाएं प्रचलित हैं। उनके जन्म के संबंध में दो कथाएं इस प्रकार हैं। पहली कथा है कि अदिति के आठ बच्चे थे। आठवां बच्चा अंडे के आकार का था, उसका नाम मार्तंड रखा गया और वह परित्यक्त था। वह आकाश में चला गया और स्वयं महिमा मंडित कर लिया स्वयं को। सूर्य के जन्म से संबंधित दूसरी कथा यह है कि अदिति ने एक बार अपने पहले सात पुत्रों से ब्रह्मांड का सृजन करने को कहा, लेकिन कोई सफल नहीं हुआ। लेकिन यह जो था अंडे की तरह मार्तंड, इसको कहा गया तो इसने तुरंत दिन रात की रचना कर दी और इस प्रकार से यह सफल हो गया। तो इसीलिए इसका महत्व ज़्यादा माना गया। दिन और रात किसके प्रतीक हैं? अब आपको इस प्रश्न का उत्तर खोजना है कि दिन और रात किसके प्रतीक हैं। तो पाठ के अनुसार दिन और रात क्रमशः जीवन और मृत्यु के प्रतीक हैं। दिन और रात जीवन और मृत्यु के प्रतीक हैं। संज्ञा कौन थी? छाया से उसका क्या संबंध है? दोनों की संतानों के नाम लिखें। तो पौराणिक गाथाओं के अनुसार संज्ञा या सख्यु विश्वकर्मा की पुत्री थी। सूर्य का तेज न संभाल पाने के कारण उसने अपनी छाया को सूर्य के पास छोड़ा।
और स्वयं अश्विनी यानी घोड़ी का रूप धारण कर तपस्या करने चली गई। लंबे समय तक छाया ने संज्ञा का छद्म रूप धरे अभिनय किया, पर अंततोगत्वा वह पकड़ी गई। उसका रहस्य उद्घाटन हो गया, भेद खुल गया और लंबे समय तक छुप करके रही। तब संज्ञा के प्रेम में पागल सूर्य सारे ब्रह्मांड में उसे खोजते रहे। अंत में अश्व का रूप धारण धर कर संज्ञा के पास पहुंच ही गए। सूर्य के संपर्क से छाया के शनि, सावर्णी, मनु और तपत्ति नामक पुत्र हुए, जो सूर्य के सात घोड़ों वाले रथ को हाँकते हैं तथा संज्ञा के उनसे दो बच्चे हुए, जिन्हें अश्विनी कुमार कहा जाता है। एक का नाम था लासत्य और दूसरा बेटा था उसका नाम था दस्र। दस्र, लासत्य और दस्र, ये दो बच्चे हुए उनको। विश्वकर्मा ने सूर्य की आभा के अंश को काट कर किन वस्तुओं का निर्माण किया? विश्वकर्मा ने सूर्य की आभा के अंश को काटकर उससे विष्णु का सुदर्शन, शिव का त्रिशूल, यम का दंड, स्कंद का भाला और कुबेर की गदा का निर्माण किया। प्रश्न संख्या छः, वर्ष के बारहों महीनों के आधार पर सूर्य के अलग अलग नाम हैं। महीनों के नाम के साथ उन नामों को लिखें। साथ ही इन बारहों महीनों के तद्भव देसी नाम भी लिखें। तो ये चैत्र है पहला महीना, उसका देसी नाम होता है चैत। सूर्य का नाम है उसमें धाता। वैशाख, उसमें सूर्य का नाम है अर्यमा, तद्भव नाम है वैशाख का वैशाख। ज्येष्ठ जिसको कहते हैं मित्र, ज्येष्ठ में सूर्य का नाम है मित्र और महीना का नाम तद्भव में जेठ। आषाढ़, आषाढ़ को कहते हैं, आषाढ़ में सूर्य का नाम है वरुण और तद्भव में उसका नाम है आषाढ़। श्रावण, श्रावण में सूर्य को कहते हैं इंद्र, सूर्य को कहते हैं इंद्र और महीना का नाम हो जाता है तद्भव में सावन। भाद्रपद, विवस्वान, भादो और ये कार्तिक, आश्विन, पूषा, आसीन, कार्तिक, क्रतु, कार्तिक, कार्तिक कहते हैं, कार्तिक भी कहते हैं लोग तद्भव में कार्तिक को। और उसमें सूर्य का नाम है क्रतु। मार्गशीर्ष, अब मैंने उसको अग्रहण या अगहन भी कहते हैं और उसमें सूर्य का नाम है अंशु। पौष में सूर्य का नाम होता है भग और पौष को तद्भव में कहते हैं पूष। माघ में सूर्य का नाम है त्वष्टा और महीना को तद्भव में कहते हैं माघ। फाल्गुन और तद्भव में फागुन सूर्य का नाम होता है विष्णु। इस प्रकार से प्रश्न संख्या ये छः का उत्तर हुआ। सातवां पाठ में सूर्य के कई कार्यों की जानकारी दी गई है। उन कार्यों के आधार पर सूर्य के अलग अलग नाम हैं, इनकी सूची बनाएं। ये तो बन गया। देखिए, हमारी पाठ्य पुस्तक जो है उसमें सूर्य के विषय में जो उपलब्ध सामग्री है उसके आधार पर कहा जा सकता है कि इस संदर्भ में सूर्य के अनेक कार्यों और उन कार्यों के आधार पर उसके अलग अलग नाम भी बताए गए हैं जो निम्नवत हैं। सूर्य सविता के रूप में सबका कल्याण करते हैं। उगते सूर्य को वैवस्वत वैवस्वत कहा जाता है, जबकि भग उनका दुष्ट रूप है। भग उनका दुष्ट रूप है और उगता सूर्य वैवस्वत है, सविता सबका कल्याण करने वाला नाम है। विभिन्न देशों और समाजों में विभिन्न देशों और समाजों में सूर्य के अलग अलग नाम प्रचलित हैं। नीचे एक सूची दी जा रही है, इसमें भरना है देश का नाम के हिसाब से कि प्राचीन मिस्र में सूर्य को क्या कहते थे। तो प्राचीन मिस्र में सूर्य को कहते थे हर्माकुश, हर्मा परेफ और हर्माकुश या होरुस। फारस में कहते थे मिथरा, फारस में मिथरा, मी थ रा, मिथरा फारस में। असीरिया में कहते थे मीरोदाक, असीरिया में मीरोदाक, मीरोदाक। और फिनिशिया में कहते थे अपोलो, फिनिशिया में अपोलो। ठीक है। रोम सम्राट औरलिया ने सूर्य मंदिर को क्यों नष्ट नहीं किया? तो रोम सम्राट औरलिया ने सूर्य मंदिर को नष्ट नहीं किया, इसके पीछे उसका विचार था सूर्य देव अधेय हैं, सूर्य मंदिर को नष्ट नहीं किया बल्कि उसे और भव्य बनवा दिया कि सूर्य किसी का नुकसान नहीं करते। मिथराइयों के अनुसार सूर्य का जन्म दिवस कब है? तो मिस्र मिथराइयों ने सूर्य का जन्म दिवस 25 दिसंबर माना है, 25 दिसंबर। प्राचीन मिस्र चित्रों में शरद के सूर्य के सिर्फ सिर पर सिर्फ एक केस दिखाया जाता है, क्यों? ग्यारह। तो इसका कारण है आपको कि प्राचीन मिस्री चित्रों में शरद के सूर्य के सिर पर सिर्फ एक केस दिखाने का कारण है कि इस ऋतु में कमज़ोर पड़ जाते हैं, सूर्य इस ऋतु में कमज़ोर पड़ जाते हैं, इसलिए एक केस दिखाया जाता है। सूर्य मंदिर के अवशेष भारत पाकिस्तान में कहाँ कहाँ मिले हैं? सूर्य मंदिर के अवशेष भारत में श्रीनगर के पास मार्तंड में सूर्य मंदिर के भग्नावशेष तथा पाकिस्तान के मुल्तान में एक सूर्य मंदिर के खंडहर मिले हैं। अब है तेरहवां, मैक्स मूलर ने सूर्य के संबंध में क्या लिखा है? तो मैक्स मूलर ने सूर्य के संबंध में लिखा है कि वह प्रकाशमान तारा से बदलकर सर्जक, संरक्षक और प्रशासक के रूप में परिवर्तित हो जाता है। क्योंकि सूर्य सब कुछ देखने जानने वाला देवता है, इसलिए उनसे उनसे देखे और जाने हुए को क्षमापूर्वक भूल जाने का आग्रह किया जाता है। राम ने शक्ति प्राप्त करने के लिए किस स्तोत्र का पाठ किया था? तो राम ने शक्ति प्राप्त करने के लिए जिस जिस स्तोत्र का पाठ किया वह रामायण के अनुसार अगस्त मुनि के परामर्श पर राम ने शक्ति प्राप्त करने के लिए आदित्य हृदय स्रोत स्तोत्र का पाठ किया था। स्तोत्र का पाठ किया, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ किया था राम ने शक्ति प्राप्त करने के लिए। अद्वय और सदावृद्ध शब्दों के क्या अर्थ हैं? अद्वय और सदावृद्ध का जो दो न हो, अद्वय हुआ और जो हमेशा बढ़ता रहे, सदा बढ़ता रहे जो, वह सदा वृद्ध। मयूर कवि कौन थे, उनकी रचना का क्या नाम है? तो मयूर कवि थे सम्राट हर्षवर्धन के दरबारी कवि। उनकी रचना का नाम है सूर्य शतकम। ठीक है, सूर्य शतकम उनकी रचना का नाम है। इसके पाठ से अंधापन दूर होता है। तो मेरे दोस्तों, मिशन बोर्ड के अंतर्गत इस पाठ का ये सारा प्रश्नोत्तर मैंने कराया। आप इसमें से इसी रूप में याद करें, एग्जाम में आप बहुत अच्छा नंबर लाएंगे। Thank you for viewing, have a nice day.